Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। टेलीग्राम Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे। और डेली Special Class दोस्तों दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे होती है, दोनों के टाइम नोट कर लीजिए। प्लस Subscription के बेनिफिट है live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट जो आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं। और कोड यूज करेगा STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों अभी SSC का कॉम्बैट होने वाला है ट्वेंटी नाइन्थ मई को, तो इसमें आप लोग एनरोल कर लेना, ठीक है। इसमें आपको पचास मिनट में चालीस क्वेश्चन करने होंगे और ये काफ़ी अच्छा होता है। इसमें एनरोल करते समय STUDY10 code use करिएगा। अभी प्राइस हाइक होने वाले हैं जल्द ही, तो आप किसी भी कैटेगरी में Subscription ज्वाइन करना चाहते हैं फटाफट ज्वाइन कर लीजिए प्राइस हाइक होने से पहले। और इसमें भी आप लोगों को STUDY10 code use करना है। सफलता बैच और सिलेक्शन बैच ये आपका पच्चीस मई से स्टार्ट हो चुके हैं। और प्लस Subscription के लिए भी कोड आपको STUDY10 use करना है और आइकॉनिक Subscription के लिए भी आपको कोई यही कोड यूज करना है। आइकॉनिक के बेनिफिट है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में देख सकते हैं। और ये सारी test series free of cost SSC category में, इनको भी आप देख सकते हैं। रेज अ हैंड करके आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं लाइव क्लास में। और अनअकैडमी पर आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं, फोटो क्लिक करके भेज देंगे तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, यूनिसेफ का गठन किस वर्ष में हुआ था? अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। देखिए यूनिसेफ जिसको United Nation Child's Emergency Fund के नाम से जाना जाता है और इसका गठन हुआ था दोस्तों 1946। यूनिसेफ यानी कि संयुक्त राष्ट्र बाल आपातकालीन कोष एक संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है जो दुनिया भर में बच्चों को मानवीय और विकासात्मक सहायता प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है। एक सौ बानवे देशों और क्षेत्रों में उपस्थित के साथ एजेंसी दुनिया में सबसे व्यापक और पहचानने योग्य सामाजिक कल्याणकारी संगठन में से एक है। तो ये पॉइंट भी आप लोग दोस्तों यूनिसेफ के बारे में नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन आता है नेक्स्ट, लेटराइट मिट्टी में खालिस्तान समृद्ध होता है। तो लेटराइट मिट्टी जो दोस्तों होती है आपकी, आ, ये आयरन से समृद्ध होती है, ठीक है। सॉइल इधर रिच इन आयरन, तो right answer is option B, ये आप लोगों को याद रखना है। लेटराइट मिट्टी की परत जो आयरन ऑक्साइड से भरपूर होती है और जोरदार ऑक्सीकरण और लीचिंग स्थिति के तहत अपक्ष की एक विशिष्ट विधायिका से प्राप्त होती है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक चोल वंश का था या है?
तो देखिए इसमें से अगर मैं बात करूँ राजा राजा फर्स्ट इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, ईईजी का उपयोग खाली स्थान को मापने के लिए किया जाता है। तो ईईजी को दोस्तों मापने के लिए किया जाता है मस्तिष्क का कार्य पद्धति यानी कि ब्रेन फंक्शनिंग, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोग याद रख सकते हैं। तंजावुर शहर और वहाँ निसामबुसदिनी के मंदिर के भी निर्माण किए के लिए निम्नलिखित शासकों में से किसे श्रेय दिया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विजालय, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? तो जल में घुलनशील विटामिन की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो विटामिन बी एंड सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पानी में घुलनशील विटामिन दोस्तों vitamin C, vitamin B and C है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, दक्षिण भारत के प्रसिद्ध तीर्थस्थल प्रसिद्ध तीर्थस्थल तिरुतनी में से कौन सी नदी बहती है? तो ये बहती है आपकी, देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, नंदी नदी दक्षिण भारत की प्रसिद्ध तीर्थ स्थल से होकर बहती है और यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में स्थित है दोस्तों ये, यानी कि right answer is Nandi. Chandrayaan second का वजन कितना है? तो चंद्रयान सेकंड का वजन दोस्तों 2379 किलोग्राम है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा दर्रा लद्दाख पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा खारदुंगला दर्रा, यानी कि option D is the right answer. Question है, शरावती नदी पर स्थित झरना है। तो शरावती नदी पर स्थित झरना है जोंग झरना कर्नाटक, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज किस क्षेत्र के प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं? तो पंडित बिरजू महाराज किस क्षेत्र के प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं? तो क्लासिकल डांस के, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने किसी व्यक्ति के लिए दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाना संभव बनाया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन है, चीनी में दुनिया का सबसे लंबा मानव निर्मित जलमार्ग है। चीन में दोस्तों, चीन में दुनिया का सबसे लंबा मानव निर्मित जलमार्ग कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ग्रैंड कैनाल, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस चित्रकला शैली को मिथिला कला के नाम से भी जाना जाता है? तो ये आपका मधुबनी दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, शंकर जो आठवीं शताब्दी में केरल में पैदा हुए सबसे प्रभावशाली दर्शकों में से एक थे, वे एक समर्थक थे किसके? तो ये समर्थक थे दोस्तों, आ, बिल्कुल सही है, अद्वैत के मार्ग, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। निम्नलिखित में से किन्हें भारत के प्लाग मैन के रूप में जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रिपु दमन बेवली इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ये आप लोगों को याद रखना है। 1955 में एक समिति थी जिसे कर्वे समिति कहा जाता है दोस्तों, यह किससे संबंधित थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है ग्राम तथा लघु उद्योगों के विकास से। तो ये आप लोगों को याद रखना है भाई। क्वेश्चन आ रहा है आपका, कच्छी घोड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? ये दोस्तों आपका राजस्थान राज्य से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होने वाला है। क्वेश्चन है, किस देश की जनसंख्या विशेषज्ञों का कहना है कि भारत जल्द ही दुनिया की सर्वाधिक आबादी वाला देश बन सकता है? तो ये कहना दोस्तों चाइना का है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। किस नदी को सिंगी खबन के नाम से जाना जाता है? तो ये इंडस नदी को आ, सिंगी खबन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी हिमालय उपक्षेत्र में सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि option D is the right answer. ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना की योजना बुद्ध लंबाई क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा 5846 किलोमीटर, ये आप लोगों को याद रखना है। दिल्ली सल्तनत के समय में बंदगानों से क्या तात्पर्य था?
तो बंदगान से दोस्तों उस टाइम पे जो तात्पर्य था वह ये था कि सैन्य सेवाओं के लिए क्रय किए गए विशेष दास, ठीक है, सेवाओं के लिए क्रय किए गए विशेष दास यानी कि special slaves purchases for military services. तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दिवस को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 14 दिसंबर को, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन टेफ्लॉन का एक लक है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए ये पीडीएफ कंटिन्यू रहेगी, नेक्स्ट वाली पे हम चलते हैं। और प्लीज़ आप इन सभी वीडियोस को देखते रहिए, लाइक करते रहिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। 5000 क्वेश्चन कराने का मेरा टारगेट है। कुछ क्वेश्चन मैं यूट्यूब पे कराऊंगा, कुछ अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस के थ्रू आपको कराने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.